हेलो प्रेंज, अराध्य की दसोई में आपका स्वागत है और आज मैं फिर से आपके ले एक न्यू रेसिपी ले करके आई हूँ, मैंगो शेक तो वैसे मोसली आपने मार्कित में भी मैंगो शेक पिया होगा तो आज आपको मैं घर पे किस तरीके से मैंगो शेक रेडी करते हैं तो मैं उसकी आपके साथ एक रेसिपी शेर करने वाली हूँ आप भी अपने घर में ये जरूर ट्राइ करें, घर पर बना कर देखें इस तरीके से आप अगर अपना mango shake बनाएंगे घर पे तो आपको बहुत tasty और बहुत अच्छा mango shake बना पाएंगे तो देखे इसके लिए हमें चाहिए ये दो आम दिये हैं मैंने ये इस size के लिए हैं मैंने बड़े size के इसको मैंने छीड करके पहले से मैंने पानी में रख दिया है पानी में रखने का दीजन इसलिए है क्योंकि जो आम होते हैं ये गरम होते हैं तो इससे थोड़ी देर के लिए आप ठंडे पानी में रखेंगे तो इससे जो इसकी गर्मी है वो निकल जाती है आम की और ये आप जो है यह पानी में पहले से ही मैंने भीगा कर लिए थे अब मैं इसके छोटे छोटे पीसिस काटूंगी इस तरीके से हम इसके सारे पीसिस काट लेंगे यह आपको आम के सारे इस सरीके से इस साइस के मोटे पतले आप कैसे भी कट कर सकते हैं क्यूंकि इसको हम मिक्सी में ग्रेंड करेंगे तो आप दूनों आम को इस सरीके से कट कर लिजेगा अड और बीचराही सर तेक ही और भूम को पक्राइब कि देख्जिन है और तो हम निकसी में जार में गरेड़ याई है गणेगे पड़ेविशमिन को अब डाल सकते हैं अदरवाइस क्योंकि आप नहीं डाल राuirा है तो आप इसमें माड़ी बेड़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब भी मीठा लगेगा डेस्ट में तो ये देखे, ये बिल्कुल रेडी है हमारा मैंगो शेक अब इसमें मैं उपर से थोड़े से ड्राइफूट सेट कर दूँगी तो आप भी घर में एक बार जरूर प्राइख करें गर में इसी तरीके से मार्किट से मैंगो लाकर के और आप मैंगो शेक बना सकते हैं, आप इसमें आईज भी एड़ कर सकते हैं लेकिन अगर कोई आईज नहीं चाहता है पीना तो आप इसको ऐसे भी नॉर्मली आप इसको पी सकते हैं तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के सार तो आप भी अपने घर में जरूर ट्राइ करें एक बार इसी तरीके से मैंगो शेक बनाएंगे बहुत टेस्टी बनेगा और हम आपके लिए फिर से एक न्यू नी रेसिपी लेकर आते रहेंगे तब तक के लिए धन्यवाद